hey friends welcome and welcome back to my channel मैं हूँ manashvi और अगर आप मेरी चैनल पर फॉर्स ताम विजिट कर रहे हो न तो मैं ब्यूटी डियाइवाई और बहुत कुछ इंट्रस्टिंग से वीडियो लेक आती हूँ तो अगर आपने मेरी चैनल को अब तक सब्सक्राइब ना किया हो तो सब्सक्राइब अगर आपको किसी को पर प्रॉड़क में यूज किया है एक और चीज में बता दूना कि यह जो मेक अप लुक है वह हमारा वन ब्रैंड मेक अप लुक भी होने वाला है जो की औरी फ्लेम का है और इसके हर एक प्रॉड़क की लिंक में नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी अगर आपको किसी को पर प्रॉड़क करना है तो मुझे नीचे कमेंट बॉक्स में या तो फिर मुझे इंस्टाग्राम पर फॉलो करके वहां पर आप मुझसे पर्चेस कर सकते हो तो चलिए हमारे ही मेक अप लुक शुरू करते हैं लेट्स गर स्टार्ट व हम लोग यहां पर लेंगे जीजे का फांडेशन और यह ना मेरी स्किन से एकदम मैचिंग टोन है तो इसको मैं फ्लैट ब्रश की मदद से अपने पूरे फेस पे लगाऊंगी मैं सिर्फ और सिर्फ एकदम पत्ला वाला लेयर करने वाली हूँ कोई ऐसे चूना जेसे पोच आज तो बहुत ही कम फांडेशन से भी ना कितना अच्छा कवर मिल रहा है वो दिखो और यहां पर मैं लेगने वाली हूँ दवन का औरी फ्लैम का कंसीलर और उसे हाइलाइटिंग कंसीलर की तरह लगाएंगे यहां पर हमारा मेक अप लोगना थोड़ा सा हैवी होने वाला अच्छे से अमारे स्कीन पर जो भी हमने अभी तक लगाया है उसे लॉक करने के लिए मौस्चर हम लोग कॉंपेक्ट को एप्लाइब करेंगे राउंड मोशन में ब्लश को एप्लाइब करना है मेक अप को निकालना नहीं है और यहां पर हम लोग दवन का पैंसिल लेने व है ना उसे ठीक करेंगे और यहां पर मैं औरी फ्लेम का आई शेडो पैलेट लेने वाली हूँ और यह सारा मेक अपना उसके बाद का अभी हम उसे में से करने वाले है तो आई शेडो में थोड़ा सा डार्क ग्रीन कलर में करेंगे क्योंकि मेरी जो लुक है न वह एकदम से मुझे स्मोकी लूग चाहिए लेकिन ग्रीन स्मोकी लुक चाहिए तो अच्छे से मैं ग्रीन कलर से एकदम कवर कर लूँगी हमारी जो आई लीड है उसे शेप में और हुड़ेट आई बना लोंगी और उसके बाद मैं यह आप है सेंटर लीड पे न अच्छे से गोल्डन को लेंगे और अच्छे से हमारे जो भी एरियास को हमें ब्रॉंस करना है न उसे अच्छे से मर्च करेंगे गुए अब देख सकते हो कितने अच्छे से ब्लेंड ओरा ही आईशेडो और सब कुछ और उसके बाद हम लोग नोस का contouring करेंगे यार मेरी make up में नोस contouring सबसे मेरी favorite चीज है आपकी make up में कौन सी favorite है ना वो मुझे नीचे comment करके आप लोग जरूर से बताना और हम यहाँ पे NYX का highlighter अप्लाइक कर रहे हैं और highlighter काफी ज्यादा में एकदम से soft look दे रही हूँ इतना ज्यादा highlighter नहीं लगाने वाले है क्योंकि यह दिन का मेकप है अगर रात का होता तो हम लोग ज्यादा apply कर सकते थे और यहां पर मैं औरी फ्लेम का पिक करके हमारी waterline पे eyeshadow से अच्छे से कवर करूंगी यार आजकल यह मेरा भी फेवरेट हो चुका है कि अगर मेकप में यह चीज ना करूना तो मुझे मज़ा ही नहीं आता उसके बाद मैं अच्छे से हमारे जो lashes है ना उसे करूंगी ताकि मशकरा लगाने में इतना ज्यादा प्रॉब्लम ना हो मुझे और यहां पे मैं false lashes apply नहीं करने वाली हूँ सिर्फ photo कीजिने के लिए मैंने false lashes को apply किया था फिर मैंने निकाल दिया था तो इसकी मदद से ना मैं 5-6 coat करूंगी ताकि मुझे lashes की जरूरत ना रहे और अगर आप लोग भी मेरी तरह ना false lashes से दूर भाग रहे हो ना तो मस मस करा अच्छा वाला purchase करो और उसके अच्छे coat करो ना तो need इतनी नहीं रहती है और यहां पर मैं oriflame का lip liner लेने वाली हूँ जो की purple shade पे है purple और pink कलर पे और उसी lip liner से मैं अपना पूरे होटो को cover कर लूँगी lipstick की जगा पे और उसे अच्छे से merge कर दूँगे तो हमारा eye makeup थोड़ा सा heavy है तो lipstick हमने बहुत ही ज्यादा light रखा हुआ है तो यह ना यह कपड़ों पर यार ना यह makeup शूट नहीं हो रहा ना तो चलिए फटावट से कपड़े चेंज कर लेते हैं आपको हमारा eye makeup लोग मुझे नीचे कमेंट करके जरूर से बताना और हाँ चेनल को ना सुब्सक्राइब करना मत बूलना था कि नया जब भी वीडियो है ना तब आप लोग देख सको और अच्छा लगा हो तो अपने फ्रेंड्स और फेमिली के साथ शेयर करना तो चलिए म कर दो